रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले मौसम विभाग का अलर्ट जल से इन वाली गर्मी से मिलेगी राहत इन दो दिनों जम कर होगी जहमा जहम बारिश न्यू डेल ही तेज धूप और चिल चलाती गर्मी से अब आपको राहत मिल सकती है मौसम विभाग ने चितावनी जारी की है कि दो दिनों में बारिश हो सकती है इस जुलसाने वाली गर्मी ने हर किसी को परिशान कर रखा है शनीवार को भी तेज धूप उमस और गर्म हवाओं ने पूरे उत्तर भारत में लोगों की हालत खराब कर रख दी दिल्ली, दहेरा, दून समेत आसपास के इलाकों में दोपहर बाद गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ गई मौसम विभाग के मुताबिक सोंबार से मौसम में बदलाफ हो सकता है शनिवार सुबह से राजदानी दून समेत आसपास के छेत्रों में तेज धूप खिली रही सुबह के समे से ही गर्म हवाएं चलने लगी जिससे गर्मी बढ़ गई पड़े दोपहर बाद तेज धूप के साथ गर्म हवाओं ने लोगों की दिक्कते बढ़ा दी इस तप्ती गर्मी से बचने के लिए लची वाला, सहस्त्रधारा, गुच्चू पानी समेत अन्य परियट अंस्थलों पर पहुचने वाले परियटकों की संख्या में खासी बढ़ोतरी देखी जा रही है बतादे शनिवार को भी बड़ी संख्या में लोग यहां पहुचे मौसम विभाग के प्रभारी विक्रम सिन्ग ने बताया कि कुछ इलाकों में गर्म हवाएं चल रही है आज भी मौसम में बहुत ज्यादा बदलाव की संभावना नहीं है साथ ही उन्होंने बताया कि सूमवार रात से मौसम में बदलाव हो सकता है मंगलवार और भुधवार को प्रदेश के ज्यादा तरक्षेत्रों में अच्छी बारिश हो सकती है तेज गर्मी और गर्म हवाओं से बचावना करने पर कई तरह की दिक्कतें हो सकती है हीट स्टोक से स्थिती बिगड़ भी सकती है बच्चों और बुजुर्गों को इस मौसम में विशेश सावधानी बरतने की जरूरत पड़ती है धूप में बाहर निकलने से परहेश करें बहुत जरूरी होने पर सिर्व शरीर को ढख कर रखें ज्यादा गर्म जगे और धूप में खड़ी होने से बचें गर्म हवा से खुद का बचाव करें